हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपका अपना YouTube channel my best medicine review में। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे एक न्यू मेडिसिन के बारे में जिसका नाम है Tazloc 40 M G tablets के बारे में, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। यह मेडिसिन या tablet specially high blood pressure की मेडिसिन है, राइट। ब्लड प्रेशर से प्रेशर से क्या होता है, सर में चक्कर आना, हार्ट बीट का बढ़ना, इस तरह के high blood pressure के लक्षण हैं, तब आप इस टैबलेट को ले सकते हैं। Tazloc 40 M G tablets क्या करती है, आपकी ब्लड की जो वेसल्स है उसमें blood pressure, high blood pressure होने की वजह से रक्त की जो सर्कुलेशन है बहुत ज़्यादा प्रेशर आ जाता है, राइट। तो इस वेसल्स को, इस ब्लड के वेसल्स को रिलैक्स करके ब्लड की प्रेशर को लो करती है और इसमें बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। यह high BP, high blood pressure, उत्तर उच्च रक्तचाप की दवा है और एक एडल्ट की दवा है, मतलब बच्चों को ना दिया जाए। और इससे हार्ट की stroke आना, heart attack होना या फिर इस तरह के कुछ कार्डियोलॉजी प्रॉब्लम होना, high blood pressure से कुछ रिलेटेड प्रॉब्लम होना, इससे आपको हेल्पफुल, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, छुटकारा पाया जा सकता है। इसका जो मेन इंग्रेडिएंट्स है, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं टेलमिसार्टन है, फोर्टी एम जी इसमें मिलाया गया है। स्पेशली ये high blood pressure को कंट्रोल करने में यूज़ किया जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्रांड नेम जो उसका है Tazloc है, Tazloc इसका ब्रांड नेम है, राइट। और टेलमिसार्टन की जो है इसका इंग्रेडिएंट, इसका मेडिसिन है, इंग्रेडिएंट है। और डिफरेंट डिफरेंट नेम से, अलग अलग ब्रांड नेम से अलग अलग कंपनीज़, फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ कंपनीज़ जो मार्केट में अलग अलग नाम से दवा बेचती है, ब्रांड नेम से। इसके ब्रांड नेम अलग हो सकते हैं अलग अलग कंपनीज़ के। और यहाँ पर देख सकते हैं जो दवा है यूएसबी प्राइवेट लिमिटेड की है और इसकी एमआरपी भी देख सकते हैं आप। टेन टैबलेट्स की एक स्ट्रिप आती है, स्ट्रिप में आप देख सकते हैं कि रेड कलर की एक लाइन है, निशानी है। इसका मतलब क्या है, यह मेडिसिन आप डॉक्टर की एडवाइस से ही लें, प्रिस्क्रिप्शन से ही लें, राइट। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं, आग एक पर्टिकुलर टाइम पर ही इस मेडिसिन को आप लें, जैसे कि आप सुबह ले रहे हो तो सुबह को भी लें और एक पर्टिकुलर टाइम पर लें। अगर आपने मिस कर दिया, राइट, भूल गए दवा को लेना, तो कंटिन्यू आप नेक्स्ट डे से उसी टाइम से ही इस दवा को लें। इसका डोजेज़ जैसे मैंने आपको बताया एक पर्टिकुलर टाइम पर ही लेना चाहिए। और इसके जो डोजेज़ हैं आप इसको खाना खाने के बाद, राइट, या खाना खाने से पहले ले सकते हैं। एक गोली दिन में एक या दो बार अपने डॉक्टर के सलाह पर, एडवाइस पर। इस दवा का high blood pressure के साथ साथ जैसे कि हार्ट फेलियर की स्थिति में, राइट, क्या होता है, जब आपकी ब्लड ठीक से सर्कुलेट नहीं हो पाती, आपकी हार्ट ब्लड को ठीक से सर्कुलेट नहीं कर पाती है, पंप नहीं कर पाती है, तो बॉडी में बहुत ज़्यादा थकान हो जाता है, स्पेशली स्वेलिंग हो जाती है, स्पेशली पैरों में, तब ये मेडिसिन यूज़ होता है, यूज़ किया जा सकता है। और ओवरऑल मैं आपको बता दूँ, ये जो दवा है, मेडिसिन है, इस heart specially high blood pressure के लिए ही यूज़ किया जाता है और इससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए यूज़ किया जाता है। इसके साइड इफ़ेक्ट की अगर मैं बात करूँ, इसके साइड इफ़ेक्ट जैसे इसमें हाई टेसियम्स ब्लड में होने की वजह से फेसेस में आपकी रेसेस हो सकती है, गले में स्वेलिंग हो सकती है, स्किन में थोड़ी बहुत रेसेस हो सकती है, राइट। अगर इस तरह का कुछ साइड इफ़ेक्ट आपको दिखता है तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। और किसको इस दवा को नहीं लेना चाहिए, आ, लेने से पहले डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। अगर आपके लीवर या किडनी में कुछ प्रॉब्लम है और पहले से आपको कोई दवा चल रही है इस तरह की, या आप प्रेग्नेंट वुमेन है, तो डॉक्टर से ज़रूर एडवाइस लें ताकि आगे कोई प्रॉब्लम ना हो, राइट। और या आपको हार्ट की प्रॉब्लम है तब आप डॉक्टर से ज़रूर एक बार एडवाइस ले लें। यह दवा किसी भी मेडिकल स्टोर में इजीली अवेलेबल है, हालांकि इसके ब्रांड नेम अलग हो सकते हैं आपके एरिया के अकॉर्डिंग, राइट। जो इसका मेन इंग्रेडिएंट्स है मैंने आपको पहले ही बता दिया, टेलमी सर्टेन है, लेकिन इसका ब्रांड नेम अलग हो सकता है, जेनरिक नेम है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें ताकि इस तरह के वीडियोस बनाने में मुझे भी मोटिवेशन हो और आपको भी वीडियो मिलता रहे। तो आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।